हाय फ्रेंड्स, आज ice cream बनाएंगे। गर्मी का मौसम आ रहे हैं तो घर में ice cream खाने का मन सभी को होगा। तो चलिए आज बनाएंगे milk ice cream. ये ice cream मैं सिर्फ दूध से बनाने वाली हूँ। तो देख लेते हैं रेसिपी क्या है। काफ़ी सारे मैसेजेस मुझे आए थे कि सिर्फ दूध और चीनी के साथ आप ice cream बनाना बताएं बच्चों के लिए। तो चलिए आज उन सभी के लिए और आपके लिए भी सिर्फ दूध और चीनी के साथ ice cream बनाना बताऊंगी और वो भी काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। और इस रेसिपी को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए, तभी आपको समझ में आएंगे। यहाँ पर दूध और चीनी का यूज़ मैं करूँगी। तो चलिए ice cream बनाने की रेसिपी स्टार्ट करते हैं और ये सबसे आसान ice cream है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए हमें चाहिए दूध। यहाँ पर मैंने 500 ml full fat milk लिया है, यानी कि आधा लीटर फुल फैट milk हमें चाहिए। आप कोई भी मीठा बनाने जा रहे हो तो ध्यान रखिएगा कि दूध हमेशा फुल फैट ही होनी चाहिए। इसी के साथ इसमें डाल देंगे चीनी। यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप चीनी दिया है और नाप के हिसाब से 50 ग्राम से थोड़ी सी कम है ये। तो दूध में पहले ही चीनी डालने से क्या होता है कि दूध के ऊपर मलाई नहीं जमती है। तो अगर आप स्मूथ ice cream बनाना चाहते हो तो मलाई को हटाना ज़रूरी होता है और उसके लिए चीनी को पहले ही डाल दें तो दूध के ऊपर मलाई नहीं जमती है। तो अभी हमारा जो काम है दूध को बॉईल करना है। तो पहले दूध को बॉईल होने देते हैं। फिर हमें चाहिए milk पाउडर। यहाँ पर मैंने 25 ग्राम milk पाउडर लिया है और सीधा हिसाब करने जाओगे तो बाज़ार में 10 रुपए का जो milk दूध का पैकेट मिलता है, मैंने वही लिया है एक पैकेट। और हमें चाहिए एक बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर आप सिर्फ दूध के ice cream बनाने जा रहे हो तो कॉर्नफ्लावर ज़रूर डालें। अब इसे हमें डाइल्यूट करना है पानी के साथ। तो पानी मैंने यहाँ ज़रूरत के हिसाब से लिया है, करीब आधा कप से थोड़ा सा कम। तो अभी ये ठंडा पानी में हम इसे डाइल्यूट करने जा रहे हैं तो इसमें लम्फ बनेंगे। तो चम्मच की मदद से इसे ब्रेक करते हुए लम्फ को एकदम स्मूथ कर ले, क्योंकि ये जो घोल हम बना रहे हैं ये एकदम स्मूथ होनी चाहिए। क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि ये हम सिर्फ दूध से बनाएंगे, तो इसी तरह से हमें इसको बनाना है अगर आप टेस्टी ice cream चाहते हो तो। तो यहाँ पर दूध बॉयल हो चुके हैं और आप देख सकते हो ऊपर मलाई जमे नहीं है, सिर्फ फ्रॉथ आए हैं, मलाई नहीं बने हैं यहाँ पर। तो इसीलिए मैंने पहले चीनी डाल दिया है। तो अभी गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो कर देंगे और उसमें डाल देंगे जो हम दूध के साथ पानी को मिलाकर बनाए थे घोल, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते रहना है और इस स्टेज में गैस का फ्लेम मीडियम हाई कर देंगे। और ऐसे ही चलाते हुए हमें पाँच मिनट इसे कुक करना है ताकि दूध थोड़ा सा रिड्यूस हो जाए और कॉर्नफ्लावर जो हमने डाले हैं वो भी थोड़ा सा पक जाए। तो इस वजह से पाँच मिनट बस हम इसे और पका लेंगे और इसे कंटिन्यूअसली चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। अगर छोड़ देते हैं तो कॉर्नफ्लावर की वजह से दूध तलवे पे लग सकता है, दूध जल सकता है और पूरा मेहनत बर्बाद हो सकते हैं। तो इस वजह से लगातार चलाते रहे, पाँच मिनट तक इसे घुमाते हुए अच्छे से बॉईल करनी है। तो यहाँ पर मैंने फुल फैट milk लिया है। आप अगर चाहो तो स्किम्ड वाला दूध भी यूज़ कर सकते हो, पर टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क आ जाते हैं उससे, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और ये देखिए दूध में काफ़ी तेज़ उबाल आ चुके हैं, तो गैस का फ्लेम लो हाई करते हुए हमें ये काम कर लेना है। और एक बार ये पूरी तरह से तैयार हो जाए, ये देखिए, तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर रही हूँ। और ऑफ़ हो जाने के बाद इस दूध को हमें पूरी तरह से ठंडा करना है, रूम टेम्परेचर पे रखें। आप चाहो तो पंखे के नीचे रख के भी इसे ठंडा कर सकते हो, पर फ्रिज में इस तरह से डाल के इसे ठंडा ना करें, फ्रिज ख़राब हो जाते हैं। तो पहले इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और एक बार दूध पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो उसके बाद इसे सीधा मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मेरे पास इस तरह की ice cream मोल्ड है, तो मैं इसी में इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी। अगर आपके पास ice cream मोल्ड ना हो तो आप छोटे कटोरी में भी इसे जमा सकते हो, छोटे-छोटे ग्लासेस में स्टिक्स डाल के भी आप इसे जमा कर तैयार कर सकते हो। और फिर बाज़ार में पेपर कप्स जो मिलते हैं उसमें भी आप इसे जमा सकते हो, ice cream बना सकते हो। तो इसे हमें पूरा भरना नहीं है, ऊपर की तरफ से बस थोड़ा सा जगह हमें खाली चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हम स्टिक्स भी डालेंगे तो ये अगर ज़्यादा भरे हुए होंगे तो ये बाहर आ सकते हैं। तो इस तरह से स्टिक्स को डाल देंगे, पर स्टिक्स को अच्छी तरह से धो करके थोड़ी देर पानी में भिगो कर रखें, तभी ये अच्छी तरह से सेट हो पाते हैं। तो इस तरह से सभी को तैयार कर लेंगे और फिर छः से सात घंटा इसे डीप फ्रीज़ में माइनस एट डिग्री टेम्परेचर में रख देंगे या फिर ओवरनाइट के लिए इसे छोड़ देंगे और उसके बाद ये एकदम जम के तैयार हो जाएंगे। तो अभी इसे हम खोल के देख लेंगे कि ये अंदर से कैसे बनी है, पर उससे पहले इसे कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे ही छोड़ दें तो ये अपने आप बाहर निकल आएंगे। पर अगर आप चाहो तो बहुत जल्दी में हो तो इसे पानी में डिप करके भी खोल सकते हो, पर उससे क्या होता है कि इसका जो आउटर लेयर होता है, जो बाहरी पोर्शन होता है ना, उसमें थोड़ा सा वो मेसी हो जाते हैं, तो उस वजह से मैं वो स्किप करती हूँ। मैं इसे ऐसे ही छोड़ देती हूँ कुछ सेकंड्स के लिए और फिर इस तरह से इसे बाहर निकाल लेंगे तो ये एकदम स्मूथली निकल आ जाते हैं। और ये देखिए हमारा milk ice cream बनके तैयार हो गए हैं। मैंने इसमें कोई फ्लेवर नहीं डाला है, पर अगर आप चाहो तो इसमें आधा चम्मच वैनिला एसेंस डाल सकते हो, तो इससे उसका फ्लेवर और ज़्यादा अच्छे आते हैं।
तो चलिए इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट पे बताइएगा कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं।